कि दिल्ली भगवान वरोसी है, पीने का पानी नहीं है, पहली बद तो पानी नहीं मिलता कि दिल्ली सरकार बेकार है, तो तिल्ली सरकार हर मोर्चे पर विफल हुई है हम तुमारे साथ, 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 हम तुमारे दिल्ली में जल भराव की समस्या को लेकर लगातार धरना परदशन क्या जा रहा है दिल्ली रोताशनगर विदानसभा से विदायक जीतेंदर महाजन यहां पर धरना परदशन कर रहे हैं और साथ ही साथ RWA के भी लोग यहां पर मौझूड हैं और वो दिल्ली की इस वेवस्था को लेकर लगातार धरना परदशन कर रहे हैं और आप देख सकते हैं कि किस तरीके से यहां पर नारे बाजी की जा रही है दिल्ली सरकार को लेकर लेकिन दिल्ली सरकार लगातार सोई हुई है जिस जो समस्या पहले थी उसको लेकर लगातार वही समस्या बनी हुई है जो पिछले साल समस्याएं रहती थी वो इस साल भी वही समस्याएं है अर्विंद केजरी वाल सरकार ने मांचुन से पहले करोडों रुपे खर्च करकर ये ऐलान किया था कि दिल्ली के अंदर कहीं भी जल भराव की समस्या नहीं होगी अर्विंद केजरी वाल सरकार जल भराव रोकने के लिए विफन हो गई है मेरा ये कहना है कि दिल्ली की जनता ये सभी लोग टेक्स प्रेयर हैं ये सभी लोग अपनी कामाई में सरकार को टेक्स देते हैं ये टेक्स इसलिए देते हैं कि जिन विभागों में जिन विभागों जो विभाग इन लोगों के टेक्स से चलते हैं उन विभागों की जिम्मेवारी है कि इन लोगों को सुविधायं भी दें। लाखो करोडों रुपे लगा कर ये पंफाउस बनाए गए हैं। मगर जब भारिश आती है तो ये पंफाउस काम नहीं करते हैं। P.W.T. के नालों की सफाई ठीक प्रकार से नहीं होती है। पानी आता है तो इतना आता है कि लोगों के घरों में कुछ से आता है। तो दिल्ली सरकार हर मोर्चे पर विफल हुई है। ऐसा मेरा कहना है। अर्विंद केजरिवाल के मंत्रियों का यही कहना है कि हम लगातार काम कर रहे हैं। इस तर पर उतर कर काम कर रहे हैं लेकिन यहीं पर विदायक जितेंद्र महाजन यहां पर लोगों को दिखा रहे हैं कि किस तरीके से यहां पर समस्याए बनी हुई हैं लोग यहां पर तरस्त हैं सुबह सुबह जो लोग जाते हैं जल भराव के कारण उनको बड़ी परेशानी होती है तो इसी कारण से जितंद्र महाजन यहां पर लोनी गोल्चक्तर पर धर्ना परदर्शन कर रहे हैं और साथ ही वो लोग भी मौजूद हैं जो सोसाइटी के लोग हैं और जो यहां पर रहे हैं अच्छी तरह से साफ नहीं किये जाते और पता तो है नहीं बारिश होती है और इनको जो नाले है नालो की सफाई पहले करा देनी चाहिए और इसको हमें सरकार है इसको बदलना है और इसको बदलना ही पड़ेगा जब जनता का कोई जो परेशानी है वो हलो हो सकेगा अभी कमसे हम 15-20 दिन पहले भी हमारे महाजन जी विदायक जी और हमारी पार्सदार रिना महिश्वरी जी और यहां के आट डबलू एलाइजी और एमाईजी के सभी पताधिकारियों ने और सम्भानित एलाइजी माईजी लोगों लगा बच्चों अपने लोगों अपने दूर्ट अ भारसे लाइजी अमाजी माजन बाहर से भी पानी गया है जबकि अगर यह टाइम झाय है जो केसी वाल सरकार अगर यह टाइम से अपना काम करे तो यह सैंग हमाजना जैसा कि अपनी और ऑड़ी परेशान नहीं प्रश्ट इंसान है उसने पूरी दिल्ली को बरबाद कर दिया कोई यहां बाषनता जो रहने वाला दिल्ली का है वो पूरी तरह से लूटा गया है उसको दोखा दिया गया है केश्रिवाल ने हर तरह से इसको बरबाद कर दिया आज पूरे एरिया में पानी बर रहा है केश्रिवाल के इधर जूम भी रही रूंग रहे हैं बहुत बेकार इंसा है और यहां के निवासियों ने आर डबनुए ने सब ने यहां के इंजिनियर्स को डिपार्डमेंट को दिल्ली सरकार को चेताया कि आप जल बराव से लिए सफाई कराईए कोई नहीं कराई गई सब मस्ते हैं बरस्टाचारी प्रतर रही है पूरा बरस्टे ठेकेदार पैसे लेके भाग रहे हैं सरकार की हिस्सेदारी है उस पैसे में पेजरिवाल सरकार की बरस्टाचारी में हिस्सेदारी है उसका परिणाम यह है कि वो जेल में पड़ाए के लिए बेकार काम के लिए बिलकुल प्रक mechan 네. के मंत्री के रहें की एक रूपा नी mil. मंतोरी नीमी परे जब गोटाले का हैडी अंदर बंद है प Además काहँ से आएगा आप देख सकते हैं कि किस तरीके से भाजपा सरकार यहाँ पर विरोत परदर्शन कर रही है केजरिवाल सरकार के खिलाफ कभी पानी को लेकर तो कभी जलबराव को लेकर यहाँ पर लगातार विदहायक जितेंदर महाजन जी की तरफ से लगातार यहाँ पर धरना परदर्शन किया जा रहा है अगर इनको क्या हर बार बताना पड़ेगा कि पंपों को ठीक करा जाए पंप ठीक चलेंगे तो पानी भरना ही नहीं आ एलाईजी एमाईजी में पहले हमने खूब घूम घूम के यहां के पंपों को देखा तो पंपों को खराब पड़े थे जूट बोलते हैं हमारे सारे पंप चल रहे हैं हमने जाकर के जाब बारिश में चेक करें पंप तो इनके सारे पंप बस एक ही पंप चल रहा था और सारे पंप बनते अर्विंद केजरिवाल सरकार और PWD वीबागी कलाई खोलना हमारा उदेश्य है कि करोडो रूपे लगा कर भी दिल्ली को जंता को जलवराव से मुक्ति नहीं है और PWD ब्रस्टाचार में डूबा हुआ है ये दिखाने के लिए आजमचड को पर आए A.S.B. Lancer Camp, I.H.B.W.D.I.P.W.D.I.H.